हे गाइस, आइए इस लेसन में हम पढ़ते हैं male reproductive system के बारे में। जब हम male reproductive system के बारे में बात करते हैं तो हम ऑब्जर्व करते हैं कुछ ऐसा फिगर, और हम यहाँ देखते हैं कि male reproductive system का जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है हम उसे बोलेंगे यहाँ पे टेस्टिस। तो टेस्टिस जो होते हैं वो प्राइमरी ऑर्गन्स होते हैं हमारे male reproductive system के, और हम देखते हैं कि जो टेस्टिस होते हैं वो पाए जाते हैं एक सैक लाइक स्ट्रक्चर में, जिसे हम बोलते हैं स्क्रोटम या फिर स्क्रोटल सैक। यहाँ पे खास चीज़ ये है कि जो टेस्टिस होता है वो कनेक्टेड होता है हमारे स्क्रोटम सैक के साथ with the help of some fibres, जिन्हें हम बोलते हैं गुबर्निकुलम। तो ये है गुबर्निकुलम जो कि कनेक्ट करते हैं हमारे टेस्टिस को हमारे स्क्रोटम के वॉल के साथ। नेक्स्ट हम यहाँ पे देखते हैं कि जो टेस्टिस होता है वो कनेक्टेड होता है एब्डोमिनल कैविटी के साथ भी with the help of a cord, जिसे हमने नाम दिया है स्पर्मेटिक कॉर्ड। तो स्पर्मेटिक कॉर्ड टेस्टिस को कनेक्ट करके रखती है एब्डोमेन के साथ। इस स्पर्मेटिक कॉर्ड में पाया जाता है और भी कुछ ट्यूब्स जैसे कि नर्व्स होते हैं इसके अंदर, और हम देखते हैं इसके अंदर प्रेजेंट होता है वास डिफरेंस भी। एक और चीज़ जो हम यहाँ पे देखने वाले हैं वो ये है कि यहाँ पे जो हमारा स्क्रोटम सैक है वो भी कनेक्टेड होता है हमारे एब्डोमिनल कैविटी के साथ with the help of a canal, जिसको हमने नाम दिया है इंग्विनल कैनाल। तो इंग्विनल कैनाल के अंदर ही हमारा स्पर्मेटिक कॉर्ड प्रेजेंट होगा। अब ज़रूरी चीज़ जो आपको याद रखनी है वो ये है कि ये जो हमने यहाँ पे देखा अभी अभी स्पर्मेटिक कॉर्ड जो कि हमारे टेस्टिस को एब्डोमेन के बाहर रख रही है, ठीक है, ये बेसिकली होता कैसे है? वेल, हम यहाँ पे देखते हैं कि जब एम्ब्रियोनिक स्टेज होती है तो टेस्टिस जो होते हैं वो एब्डोमिनल कैविटी में ही प्रेजेंट होते हैं, लेकिन at the time of birth ये जो टेस्टिस है वो डिसेंड हो जाती है एब्डोमिनल कैविटी के बाहर इन द स्क्रोटम, और वो इसीलिए होती है क्योंकि जो स्क्रोटम है, या हम यहाँ पे बोलेंगे जो टेस्टिस में स्पर्म प्रोड्यूस होने वाले हैं, उन्हें चाहिए हमारे नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर से करीब दो से तीन डिग्री कम टेम्परेचर, ठीक है। तो यही रीज़न है कि जो हमारे टेस्टिस हैं वो हमारे एब्डोमेन के बाहर होते हैं। यहाँ पे इंपॉर्टेंट एक और चीज़ है कि जब भी ऐसा होता है कि टेस्टिस जो है वो डिसेंड कर नहीं कर पाते in the scrotum outside the abdominal cavity, तब इस कंडीशन को हमने एक नाम दिया है और इसे हम यहाँ पे बोलते हैं क्रिप्टोर्काइडिज्म, ठीक है। यह है क्रिप्टोर्काइडिज्म, यानी कि basically it is the failure of testis to descend into the scrotum sac. अब इस कंडीशन में होता क्या है? वेल, इस कंडीशन में एक सर्जरी जो है वो की जा सकती है, और इस तरह की सर्जरी को जिसमें हम सर्जरिकली हमारे टेस्टिस को हमारे स्क्रोटम सैक में डालते हैं उसको हम नाम देते हैं ऑर्कायोपेक्सी, ठीक है। So what is orchiopexy? Well, this is the surgical descending of the testis into the scrotum sac. इसके अलावा एक और चीज़ बड़ी खास है कि आप जानते हैं जो बुल्स होते हैं उनके जो टेस्टिस होते हैं उन्हें क्रश कर दिया जाता है। इस चीज़ को हम यहाँ पे बोलते हैं कैस्ट्रेशन। और ये क्यों किया जाता है? वेल, ये इसीलिए किया जाता है क्योंकि जो बुल्स होते हैं उनके टेस्टिस को जब क्रश कर दिया जाता है तो वो मेल हार्मोन्स नहीं प्रोड्यूस करते और उसके बाद वो लेबर में काफ़ी ओबीडिएंटली बिहेव करते हैं। तो ये एक रीज़न है जिसके लिए कैस्ट्रेशन किया जाता है। तो अब तक आपने देख लिया है कि टेस्टिस कैसे स्क्रोटम सैक के अंदर प्रेजेंट होती है। आगे चल के आइए एक और टर्म हम यहाँ पे देखते हैं जिसे हम बोलते हैं इंग्विनल हर्निया। इंग्विनल हर्निया एक टर्म है जो हम यूज करते हैं जब भी कुछ टीयर या रप्चर हो जाता है हमारे इंग्विनल कैनाल में, ठीक है। तो आपने अभी अभी यहाँ पे देखे हैं कुछ खास टर्म्स जो कि रिलेटेड है हमारी टेस्टिस के साथ। नेक्स्ट हम यहाँ पे ऑब्जर्व करेंगे इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ टेस्टिस को। तो जब यहाँ पे आप इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ टेस्टिस देखते हैं तो आप देखते हैं कि जो टेस्टिस की आउटर कवरिंग है वो तीन कोट से मिलके बनी है, जिसमें से सबसे बाहर वाली का नाम है यहाँ पे ट्यूनिका वैजिनालिस, सेकंड आप देखेंगे यहाँ पे ट्यूनिका एल्बुजीनिया और थर्ड आप देखेंगे जिसका नाम है ट्यूनिका वैस्क्यूलोसा, ठीक है। सो जो सबसे अंड-, अंदर वाली यहाँ पे लेयर है ट्यूनिका वैस्क्यूलोसा, वो कवर करती है अंदर काफ़ी सारे लोब्स को, जैसे कि आप देख सकते हैं, और हर लोब के अंदर प्रेजेंट होते हैं वन टू थ्री सेमाइनिफेरस ट्यूब्यूल्स। ये जो सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स हैं ये प्राइमरी जो है साइट है जहाँ पे स्पर्म प्रोड्यूस होते हैं। इनका टीएस भी हम आगे चल के ऑब्जर्व करेंगे। यहाँ पे अभी हम पहले ये देखते हैं कि जो हमारे सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स हैं वो बीच में जाके एक जगह पे फ्यूज कर रहे हैं और ये फॉर्म कर रहे हैं एक कैपिलरी ऑफ ट्यूब्स जिन्हें हमने नाम दिया है रेटे टेस्टिस, ठीक है। अब आप देखते हैं कि जो रेटे टेस्टिस है वो भी कंबाइन करके बनाते हैं अ नंबर ऑफ ट्यूब्स जिन्हें हमने नाम दिया है यहाँ पे वास इफ्रेंस या वास इफ्रेंशिया भी कह सकते हैं। सो ये जो वास इफ्रेंस है ये जाके आप देख सकते हैं ओपन हो रहे हैं on the upper dorsal surface of testis and इस बड़े से पार्ट को हमने यहाँ पे नाम दिया है एपिडाइडिमस। तो एपिडाइडिमस जो है यहाँ पे वो एक बड़ा सा कैप लाइक स्ट्रक्चर फॉर्म करता है हमारे टेस्टिस के ऊपर और यहाँ पे आप ऑब्जर्व करते हैं कि एपिडाइडिमस के भी तीन पार्ट होते हैं, हेड, बॉडी और टेल। तो यहाँ हेड को हम यहाँ पे नाम देते हैं कैपुट, बॉडी को कहते हैं कॉर्पस और टेल को कहते हैं कॉडा। सो कैपुट, कॉर्पस और कॉडा, ठीक है। अब आप इसके कॉडल रीजन में अगर देखें तो यहाँ से भी कुछ ट्यूब्स बाहर निकल रही हैं एंड इस ट्यूब का हमने नाम दिया है वास डिफरेंस। वास डिफरेंस जो है ये जाती है, ओपन होती है हमारे एब्डोमिनल कैविटी में। तो अब यहाँ पे सवाल आता है कि क्या फंक्शन है हमारे एपिडाइडिमस का।
वेल, एपिडाइडिमस का काम है कि वो टेम्परली हमारे स्पर्म्स को स्टोर कर सकते हैं करीब एक महीने तक और साथ ही साथ ये रिस्पॉन्सिबल हैं उनके फंक्शनल मैचुरेशन के लिए। तो अगली चीज़ जो हमने देखी यहाँ पे वो है वास डिफरेंस। आइए वापस से हम यहाँ पे एक्सटर्नल स्ट्रक्चर जब देखेंगे male reproductive system का, तो आप यहाँ ऑब्जर्व करेंगे कि ये जो वास डिफरेंस है ये कॉइल करती है अराउंड दी यूरेटर, ठीक है। तो दोनों साइड की जो टेस्टिस हैं वो दोनों साइड के यूरेटर पे कॉइलिंग करेंगे और अब ये बाजू में आके मिल जाते हैं हमारे एक एक्सेसरी ग्लैंड के साथ जिसका नाम है सेमाइनल ग्लैंड्स, ठीक है। तो ये जो सेमाइनल वेसिकल हैं इसके ट्यूब और जो हमारे वास डिफरेंस के ट्यूब हैं वो कंबाइन करके फॉर्म करते हैं एक इजैक्यूलेटरी डक्ट। इजैक्यूलेटरी डक्ट जो है अब ये नीचे जाता है, ये प्रेजेंट होता है बाजू में हम देख सकते हैं हमारे ब्लैडर का, और इजैक्यूलेटरी डक्ट आगे जाके मिल जाता है हमारे यूरेथ्रा के साथ। आप देखेंगे कि ये जो है वो यूरेथ्रा में मिल रहा है उसके प्रोस्टेट पार्ट पे, ठीक है। तो आपने यहाँ तक क्या क्या ऑब्जर्व कर लिया है, आपने देख लिया है यहाँ पे कि टेस्टिस प्रेजेंट होती है हमारे स्क्रोटम सैक में। टेस्टिस के आउटर रीजन जो था, जो एक कैप लाइक स्ट्रक्चर बना रहा था, उसे हमने एपिडाइडिमस नाम दिया था। एपिडाइडिमस से निकल रही है वास डिफरेंस जो कि आगे जाके फॉर्म करती है ejaculatory duct with the help of seminal vesicles duct. Next आपने देखा इजैक्यूलेटरी डक्ट आगे जाके यहाँ पे कंबाइन कर रही है हमारे यूरेथ्रा के साथ। तो आइए अब हम यहाँ पे देखते हैं कुछ और चीजें जिन्हें हम बोलते हैं एक्सेसरी ग्लैंड्स। आप यहाँ ऑब्जर्व कर रहे होंगे कि यहाँ पे टेस्टिस के अलावा कुछ छोटे-छोटे स्ट्रक्चर्स और भी प्रेजेंट हैं जिन्हें हम बोलते हैं एक्सेसरी ग्लैंड्स। ये एक्सेसरी ग्लैंड्स भी बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं। आप यहाँ सबसे पहले ऑब्जर्व कर सकते हैं सेमाइनल वेसिकल्स जो कि प्रेजेंट है थोड़ा सा बाजू में हमारे यूरिनरी ब्लैडर के। तो यहाँ आप देखेंगे कि जो यूरिनरी ब्लैडर के बाजू में प्रेजेंट है हमारे सेमाइनल वेसिकल्स, उनका काम बहुत ही खास है। इनका काम है कि ये प्रोड्यूस करते हैं कुछ सिक्रीशन, एक फ्लूइड लाइक सब्सटेंस जो कि कुछ हल्का सा ट्रांसलूसेंट होता है, साथ में ये मिल्की और बहुत जेली लाइक होता है, ठीक है। यहाँ पे आप देखते हैं कि इसका जो नेचर है वो अल्कलाइन है और ये करीब करीब 60 टू 70% ऑफ सीमेन फॉर्म करता है। इसके अंदर जो सबसे खास चीज़ आपको याद रखने की है वो ये है कि ये इकलौती जगह है जहाँ हमारे बॉडी में शुगर प्रोड्यूस करी जाती है, ठीक है। तो ये हमारे बॉडी का सिक्रीशन है जिसमें शुगर प्रेजेंट है और ये शुगर जो है वो प्रेजेंट है in the form of fructose. अब आप देखते हैं कि जो सेमाइनल वेसिकल है वो बेसिकली जो फ्लूइड प्रोड्यूस कर रहा है जिसे हमने कहा है सेमाइनल फ्लूइड, ठीक है। तो ये जो सेमाइनल फ्लूइड है बेसिकली ये काम करता है as an fuel to the sperm, ठीक है। ये स्पर्म को यहाँ पे हम देखेंगे कि नरिशमेंट प्रोवाइड कर रहा है। नेक्स्ट आप देखेंगे कि यहाँ पे यूरिनरी ब्लैडर के ठीक नीचे एक ग्लैंड प्रेजेंट है जिसका नाम है प्रोस्टेट ग्लैंड। प्रोस्टेट ग्लैंड भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसका सिक्रीशन भी कुछ जेली लाइक होता है, ये वाइट मिल्की होता है। यहाँ पे हम देखते हैं कि ये इसका सिक्रीशन भी कुछ अल्कलाइन है। खास चीज़ ये है कि जब सेमाइनल फ्लूइड और प्रोस्टेट का फ्लूइड मिलते हैं तो वो कॉज करते हैं कोएगुलेशन।
इस कोएगुलेशन की वजह से हम ये देखते हैं कि जो हमारे स्पर्म्स इनमें से निकलते हैं तो उनकी मोटिलिटी कम हो जाती है, जिसकी वजह से क्या होता है, जिसकी वजह से एनर्जी जो है हमारे स्पर्म्स की वो कंजर्व होती है। ठीक है, तो आपने यहाँ तक अभी तक दो यहाँ पे ग्लैंड्स ऑब्जर्व कर लिए, एक है हमारे सेमाइनल वेसिकल्स और दूसरे हमारे प्रोस्टेट ग्लैंड। ठीक है, प्रोस्टेट ग्लैंड का जो सिक्रीशन है वो करीब करीब हमारा 30 से 40% बनाता है सीमेन का। अब जो थर्ड यहाँ पे हम ऑब्जर्व करने वाले हैं उन्हें हम कहते हैं बल्बोयूरेथ्रल ग्लैंड या फिर काउपर्स ग्लैंड। तो ये जो काउपर्स ग्लैंड होते हैं हम देखते हैं ये भी एक पेयर में ही प्रेजेंट है यहाँ पे, और ये कुछ नीचे वाले तरफ प्रेजेंट है हमारे यूरेथ्रा के, just above the penis you can see, right. यहाँ पे इनका जो सिक्रीशन है वो भी अल्कलाइन है। इनका जो सिक्रीशन है लेकिन उसका एक बहुत खास काम है, वो ये है कि जब भी कॉपुलेशन होता है तो during the time of copulation they produce this fluid which kills the acidity of the female vagina. ठीक है, तो इनका सिक्रीशन सबसे पहले तो लुब्रिकेंट की तरह काम करता है पीनिस को during the copulation, and second it also kills the acidity which is created by the vagina. तो ये थे हमारे तीन एक्सेसरी ग्लैंड्स। नेक्स्ट हम यहाँ पे देखते हैं कि अब जो हमारा यूरेथ्रा है वो आगे चल के जो है वो एंड करता है in the shaft like structure which we call as penis. Penis को आप अगर देखें तो वो एक लॉन्ग शाफ्ट है जैसे कि मैंने कहा, और उसका जो एंड है उसे हम कहते हैं ग्लांस, जिसके ऊपर प्रेजेंट होती है एक लूज फोर स्किन जिसे हम प्रीपूस भी कह सकते हैं। यहाँ पे हम देखते हैं कि जब भी प्रीपूस को रिमूव किया जाता है तो इसे नाम दिया गया है सर्कमसीशन। ठीक है, अब पीनस के अंदर बेसिकली प्रेजेंट क्या होता है? वेल, पीनस एक इरेक्टाइल ऑर्गन है, तो इसके अंदर प्रेजेंट होता है कुछ इरेक्टाइल टिश्यू। तो आइए अब हम देखते हैं यहाँ पे टीएस ऑफ पीनस। इसमें आप ऑब्जर्व करते हैं कि प्रेजेंट होते हैं कुछ longitudinal cylindrical erectile tissue. Basically ये बनता है यहाँ पे तीन तरह के टिश्यू से, जिन्हें आप देखेंगे इन्हें आप बोलते हैं right and left corpus cavernosum, and एक जो प्रेजेंट होता है वो है कॉर्पस स्पॉन्जियोसम। खास चीज़ ये है कि जो कॉर्पस स्पॉन्जियोसम है वो आगे की तरफ कंटिन्यू करता है, और जैसे कि मैंने कहा था ये बनाता है terminal part of the penis जिसे हम बोलते हैं ग्लैंस पीनस। अब एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ जानने के लिए ये है कि जो पीनस है हम उसे इरेक्टाइल टिश्यू क्यों कहते हैं। वो इसीलिए है क्योंकि इसका जो पूरा का पूरा मैकेनिज्म है वो वैस्कुलर होता है, तो ये कंट्रोल होता है हमारे ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम से। ठीक है, तो जब भी हम देखते हैं कॉपुलेशन के ड्यूरेशन में जो ढेर सारा ब्लड है वो आके रश करता है इसके टिश्यूज़ में, जिसकी वजह से जो आर्टरीज होती हैं वो डायलेट हो जाती हैं और उनमें ढेर सारा ब्लड फिल हो जाता है। उसी की वजह से जो पीनस है उसकी हार्डनिंग कॉज होती है। तो ये था टीएस ऑफ पीनस। आगे चल के आइए हम देखते हैं एक बड़ी खास चीज़ जिसे हम बोलेंगे द टीएस ऑफ टेस्टिस, जिसमें हम ऑब्जर्व करेंगे the TS of seminiferous tubules.
तो आइए हम यहाँ पे देख सकते हैं कि ये है हमारा जो T S of seminiferous tubules. इनमें हम ऑब्जर्व करते हैं कि जो सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स हैं उसकी जो आउटर कवरिंग होती है वो बनती है कुछ वाइट फाइब्रस कनेक्टिव टिश्यू से। इसे हमने नाम दिया है ट्यूनिका प्रोप्रिया। ठीक है, सो जो आउटर कवरिंग बोलेंगे हम सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स की, वो बनती है ट्यूनिका प्रोप्रिया से। इनर टू ट्यूनिका प्रोप्रिया आप देखेंगे यहाँ पे प्रेजेंट होते हैं कुछ क्यूबॉइडल जमाइनल एपिथेलियम। ये जो क्यूबॉइडल जमाइनल एपिथेलियम है ये बनते हैं यहाँ पे कुछ सेल्स हैं जिनका काम है फॉर्म करना स्पर्म्स। ठीक है, तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि जो हमारे ये सेल्स होते हैं ये अंडरगो करते हैं एक प्रोसेस जिसका नाम है spermatogenesis to form the sperm. और आप इस फिगर में भी ऑब्जर्व कर सकते हैं कि यहाँ कई सारी स्टेजेस दिए हैं in the formation of sperm, जिसमें आप देखेंगे spermatocyte, spermatogonia, spermatid, spermatozoa etcetera. तो ये सारी डिफरेंट डिफरेंट स्टेजेस हैं स्पर्म फॉर्मेशन की। साथ में आप ऑब्जर्व करेंगे कि ये जो जमाइनल एपिथेलियम है इनके बीच में यहाँ पे प्रेजेंट है कुछ और सेल्स जिनका नाम हमने दिया है सर्टोली सेल्स। सर्टोली सेल्स का काम है नरिशमेंट प्रोवाइड करना स्पर्म्स को यहाँ पे, तो हम उन्हें नर्स सेल्स भी कह सकते हैं। इसके साथ साथ जो सर्टोली सेल्स हैं वो काम करते हैं फेगोसाइटोसिस का, और कभी कभार हम देखते हैं कि यहाँ पे ये प्रोड्यूस कर सकते हैं मेल हार्मोन भी। ठीक है, इसके अलावा जो सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स हैं उनके ही बीच में कुछ और भी सेल्स प्रेजेंट हैं जिन्हें हम बोलते हैं इंटरस्टिशियल सेल्स, या फिर यहाँ हमने नाम दिया है लेडिक सेल्स। तो ये लेडिक सेल्स करते क्या हैं? वेल, लेडिक सेल्स का काम होता है to produce the male main hormone which is called as testosterone. तो लेडिक सेल्स का काम है कि वो प्रोड्यूस करेंगे टेस्टोस्टेरोन जो कि रिस्पॉन्सिबल है in maintaining the secondary sexual characters in males. तो अब तक हमने यहाँ पे ऑब्जर्व कर लिया है सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स के टीएस को, हमने देखा कि उनके अंदर प्रेजेंट होती है जर्माइनल एपिथेलियम, साथ में हमने देखा प्रेजेंट होते हैं सर्टोली सेल्स, और सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स के बीच में प्रेजेंट होते हैं कुछ और भी सेल्स जिन्हें हमने कहा है लेडिक सेल्स या इंटरस्टिशियल सेल्स। जैसे कि अभी हमने बोला कि ये प्रोड्यूस करते हैं मेल हार्मोन, तो आइए आगे चल के हम देखते हैं एक description about these male hormones. तो यहाँ अब हम देखने वाले हैं द मेल हार्मोन्स, जिसमें हम सबसे पहले देखते हैं एफएसएच। एफएसएच का मतलब है फॉलिक्यूलर स्टिमुलेटिंग हार्मोन, यानी कि ये इंड्यूस करता है क्या? स्पर्मेटोजेनेसिस। ठीक है, तो ये इंड्यूस करता है स्पर्मेटोजेनेसिस। बेसिकली ये जो है ये जाके अटैक करता है at the receptors which are present very close to the Sertoli cells. ठीक है, नेक्स्ट हम यहाँ पे देखेंगे एलएच, या जिसे हम मेल्स में प्राइमरली कहते हैं आईसीएसएच, इंट्रासेल्यूलर स्टिमुलेटिंग हार्मोन। हम देखते हैं एलएच या आईसीएसएच जो है वो बेसिकली जाके स्टिमुलेट करता है लेडिक सेल्स को, और ये लेडिक सेल्स क्या प्रोड्यूस करेंगे यहाँ पे? ये प्रोड्यूस करेंगे टेस्टोस्टेरोन। ठीक है, नेक्स्ट हम देखेंगे थर्ड वाला जिसको हम नाम देते हैं इनहिबिन।
इनहिबिन, जैसे कि इसका नाम यहाँ पे कह रहा है, तो इनहिबिन का काम है कि ये प्रोड्यूस कम करवाता है यहाँ पे एफएसएच को, ताकि यहाँ पे लेस अमाउंट ऑफ या डिक्रीज्ड स्पर्मेटोजेनेसिस हो। ठीक है, तो जब भी स्पर्मेटोजेनेसिस बढ़ जाता है तो हम देखते हैं कि यहाँ पे प्रोड्यूस होता है इनहिबिन। लास्ट, जैसे कि हमने कहा, एक खास इंपॉर्टेंट हार्मोन जिसका नाम है टेस्टोस्टेरोन। टेस्टोस्टेरोन का क्या काम है? वेल, हम यहाँ पे देखते हैं टेस्टोस्टेरोन सबसे पहले जो है वो स्पर्मेटोजेनेसिस में ही हेल्प करता है। ठीक है, तो इसका पहला काम है कि वो स्पर्म फॉर्मेशन में हेल्प करेगा। सेकंड, हम यहाँ पे देखेंगे कि वो हमारे बॉडी में सेकेंडरी सेक्सुअल या सेकेंडरी सेक्स कैरेक्टर्स जो जिसे हम बोलते हैं उनको मेंटेन करने में हेल्प करता है, जैसे कि हो सकता है growth of hair, hoarse voice etcetera. ठीक है, तो मेल जो सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर्स होते हैं उसको मेंटेन करने में हेल्प करता है टेस्टोस्टेरोन। इसके अलावा वो एंड्रोजन बाइंडिंग प्रोटीन भी बनाने में हेल्प करता है। तो हम यहाँ पे देखते हैं कि जब भी एक्सेस अमाउंट ऑफ यहाँ पे स्पर्म्स प्रोड्यूस हो जाते हैं तो ये जो हार्मोन्स हैं ये देते हैं एक negative feedback to the hypothalamus, जिसकी वजह से इनहिबिन प्रोड्यूस होता है और साथ साथ हम देखते हैं कि इसकी वजह से कम प्रोड्यूस होता है एफएसएच, जिसकी वजह से अपने आप ही स्पर्मेटोजेनेसिस जो है वो कम हो जाता है। तो ये था male reproductive system, जिसमें आपने ऑब्जर्व किए ढेर सारे ऑर्गन्स, जैसे कि हमने देखा सबसे पहले टेस्टिस, उसका टीएस, फिर हमने देखे सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स, उनका भी टीएस, साथ साथ हमने देखा कि टेस्टिस से निकलते हैं बाहर जिन्हें हम कहते हैं एपिडाइडिमस, जो कि लीड करते हैं वास डिफरेंस को। वास डिफरेंस से निकलता है एजैक्युलेटरी डक्ट, एजैक्युलेटरी डक्ट जाके मिलता है हमारे यूरेथ्रा में, जिसके आसपास प्रेजेंट होते हैं काफ़ी सारे, हमने देखे यहाँ पे एक्सेसरी ग्लैंड्स, और फाइनल पार्ट जो हमने ऑब्जर्व किया वो था पीनिस। तो ये था male reproductive system.